ममतब एनर्जी की चोट हादसा है या हमला इसी सवाल को लेकर बंगाल की राजनीती में घमासान मचा हुआ है जब ये घटना हुई तब न्यूजनेशन की टीम वही थी हम आपको इस घटना का सच बताएंगे उससे पहले ये आपको बता दे कि ममतब एनर्जी का मेडिकल बुलिटिन जारी हुआ है अस्पताल में भरती उनकी तस्वीर सामने आई है वो 48 घंटे के निगरानी में है प्रारमी के जांच में टखने और पैर की चोट की बास सामने आ है डॉक्तर के मुताबिक गहरे सदमे में सीम अमतब एनर्जी है 48 घंटे तक सीम अमतब एनर्जी को कड़ी निगरानी में रखा जाएगा पूरी तरह से अब्जवेशन में हैं सीम अमतब एनर्जी और तस्वीर इस वक्त आपके सामने मौजूद है जखमी है वो इस वक्त हाथ पैर कंधो में चोट यहाँ पर आई है प्लास्टर भी इस वक्त आप उनके बाएं पैर में देख रहे हैं फिलहाल पांच डॉक्टर्स की यह टीम यहाँ पर बनाई गई है ताकि कि किसी भी तरह से इलाज में कोई भी चूक न रहने पाएं ये भी आपको पता दे कि म पाच लोगों ने उन पर हमला किया लेकिन बीजेपी से ममताब एनरजी का नाटक करार दे रही है लेकिन कल क्या हुआ था यह रिपोर्ट देखे फिर हम आपको आगे दिखाएंगे हमले की कहानी चश्मदीद की जुबानी नंदी ग्राम में लगी चोट के बाद कोलकाता के अस्पताल में इलाज करवा रही सीम ममताब एनरजी की ये तस्वीरे हैं तस्वीरों में साफ देखा जा सकता है कि अस्पताल के बिस्तर पर लेटी है और उनके बाएं पैर पर प्लास्टर लगा है अस्पताल से उनकी इस तस्वीर को ट्वीट करते हुए उनके भतीजे और टीमसी सांसत अविशेक बेनरजी ने लिखा है बीजेपी रविवार दो मई को बंगाल के लोगों के शक्ती को देखने के लिए खुद को तयार कर ले हर वक्त अपनों से घीरी रहने वाली पश्शिम बंगाल के सियम ममता बेनरजी ने नंदी ग्राम में लगी चोट के बाद अपने स्वास्त को लेकर चिंता जाहिर की थी सियम मम्ता बेनर जी ने कहा था कि उनके पाउं में गंभीर चोट लगी है चोट के बाद उनका पैर सूज गया है नंदी ग्राम में चोटिल होने के बाद सियम मम्ता बेनर जी को इलाज के लिए कॉलकाता के स्सक्यम हस्पताल लाया गया अब अस्पताल ने सियम मम्ता बेनर जी के स्वास्त को लेकर मेडिकल बुल्टेन जारी किया है इस मेडिकल बुल्टेन में उनके सदमे में हुने और शरीर के कई हिस्सों पर जोट का जिक्र किया गया है इमेडियेटल अर अर्राइवल Honorable CM was examined by a team of doctors initial examination suggests severe bone injuries in her left ankle and foot along with bruises and injuries in her right shoulder right forearm and neck Honorable CM has also complained of chest pain and breathlessness since the incident अस्पिताल में दीदी का इलाज कर रहे डॉक्टरों के मताबिक विननदी ग्राम में चोटिल होने के बाद सत्मे में है इधर कॉलकाता के SSKM अस्पिताल के बाहर TMC समर्थकों का ताता लगा है TMC समर्थक राद भर अस्पिताल के बाहर जमे रहे कुछ समर्थकों ने अस्पिताल के करीब एक मजार में जाकर उनके जल ठीक होने की दुआ भी की नंदी ग्राम में CM अम्तब एनरजी को लगी जैसे ही पहली पूरे पश्चिम बंगाल में TMC के कारकरताओं ने विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया ये पश्चिम बंगाल के रानी गंज की तस्वीरे हैं जहां TMC के कारकरताओं ने नंदी ग्राम में हुई घटना के विरोध में हाईवे जाम कर दिया TMC के कारकरता नंदी ग्राम में हुई घटना पर कड़े एक्सन की मांग कर रहे हैं फुगली में सड़क पर उत्रे कारकरताओं ने देश बचाओं के नारे लगाए साथ ही इस मामले पर बीजेपी को भी घेरा रानी गंज और हुगली के अलावा बाकुडा, हावडा और मुर्शिदाबाद में भी जमकर हंगामा हुआ है नंदी ग्राम की घटना के बाद TMC के कारकरता गुस्से में है और उनका कहना है कि विरोधी दलो को विदान सबा चुनाओं में इसका तगरा जवाब दिया जाएगा टीम, न्यूज नेशन और इस खास मुद्ध पर चाचा करने के लिए दो महमान इस वक्त हमारे साथ मौजूद है बिज़पी परवक्ता अनिला सिंग इस वक्त हमारे साथ मौजूद है टीम सी परवक्ता बादल देवनाद जी हमारे साथ मौजूद है आप दोनों का ही बहुत बहुत स्वागत है अब आपको नंदी ग्राम से वो रिपोर्ट दिखाते हैं जहाँ पूरा वाखिया हुआ हमारे समधा था धिरेंदर पुंडीर कल खुद पूरे दिन ममतब अनर्जी के काफिले के साथ थे क्या हख्यार आई इस रिपोर्ट के जरीए जरूर देखें पूश्टार लागा पूश्टार लागा किसी उनके उपर कोई हमला यहां नहीं हमला कोई भी मनलब दीबक जी यह जो यहां आने के बाद चुकी मुख्यमंत्री ने जो कहा था तो हम लोग तुरंत यहां न्यूज नेशन यहां पहुंचा घटना स्थल पर यहां बहुत ही थी यहां जो उनके समर्थ को की भीड़ थी और वो दर्वाजा चुकी सड़क के बीच में इस तरह के पीलर आपको अमूमन नहीं दिखते हैं जो जिस तरह के लोहे के दो पूलर थे तो लगता है कि उसी साउधानी के चलते वह यहां दर्वाजा जो लोगों के मताबिक ह साथ यहां उनके चोट लगनी की बात की गई कहां आप ने देखा लागते हुए को ना आप दो आप नहीं देखा यहां लाओ अच्छा एक बदा रहे थे कुए हमला कुछ भी नहीं हुआ कुछ भी नहीं हुआ तो यह दोनों पिलर के बाजु में उसका दर्बाजा खुला हुआ था ठीक है तो उसी में गाड़ी का दर्बाजा धक्का लगके फिर आदमी का भीर भी काफी जादा ही था ठीक है उनके साथ साथ चल रहे थे मतलब हम लोगों का काफीले में काफी पीछे था और जो अमूमन होता है मतलब जनलिस्टों के लिए कोई बड़ी चीज नहीं है कि वो पूरा उनका जो बॉड़ी कवर था यानि प्रोटेक्शन गीर था पूरी तरह था और वो हम लोगों को चुक और यहां लगातार पूरे सुबह से आज हम उनके साथ इसी तरह थे तो यहां हुआ उस समय एक वीजुल भी हम लोगों ने देखा नियूज नेशन ने डाला है कि किस तरह से वो थोड़ा कराते हुए है एक वीजुल है और उसमें शायद वो डाटती है उसमें सुरक्शा क घेरा होता है उस वक्त यहीं इसी जगह पर जो भी होना था एक्शन होना था चुकि पूरी सुरक्शा दायरे में थी पूरी गाड़ियों का काफिला था और उनके समर्थों का था इसके बीच में ऐसा होना हम लोगों को भी बड़ा अश्यर यह लगता है लेकिन जब हम यह यहां आते हैं तो यहां ज्यादतर लोग जितने जितने लोग यहां थे उन लोगों का यह हैं अभी हम लोग horsepower तक क्या हूता है यह मुखमंत्री ने जो कहा उसको किस तरह से जाच का डरे में लाए जाएगा किस तरह वह ओक है तो हमला या हादिसा ऐसी पर चाचा करेंगे लेकिन सबसे पहले तपस आपकी तरफ रुख करेंगे इस वक्त क्या कुछ इस्तती सेहत को लेकर बनी हुई है यह मम्ता बेनर जी की हम चाहेंगे जल्द ताजा बडेट आपके जरी दश्कों तक पहुँचें जी देखिए मम्ता बेनर जी फिलहाल तो स्टेबल है और उनके पैर में प्लस्टर भी किया गया है जो अस्पताल के सुतुरिक के हवाले से खबर की इस समय वो ट्रेटमेंट पर रिस्पॉंट कर रही है हाला कि उनके कंधों पर और कोहनी पर भी चोट लगा है हाला और दूस कि आपको क्या कुछ लगता है कि आप मौके पर मौझूद है क्या आपको लगता है हकीकत की तस्वीर यह हकीकत की सुई किस तरफ ज्यादा इशारा करती है हादसा या हमला चलिए दुरिंद की तरफ आगे रोख करेंगे लेकिन बादल देवनाजी आपकी तरफ क्योंकि सियम अमतब एनर्जी को चोट लगी है उनकी तस्वीर भी यहाँ पर सामने आई है यही दुआ करेंगे कि जल से जल वो ठीक हो जाएं डॉक्टर्स जल से जल उन्हें स्वस् लग रहा है टीमसी को कि यह हमला है क्योंकि जस तरह से तस्वीर भीड़ भाड में सामने आती है कई बर धक्का मुक्य हो जाती है कई बर बहुत सारी ऐसी चीज़े हो जाती है यह तो कानून विवस्ता को और मजबूती के साथ होना चाहिए था सीम अमतब एनर्जी के साथ में बीजेपी नाटा कह रही है कॉंग्रेस नाटा कह रही है चश्मदीद कह रहे हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ टीमसी किस बिना पर कह रही है कि यह हमला था साजश थी जोट दोर्सी है महाँ शीव रहती है मैं आपको और मेरे साथ पैनलिस्ट स्रिपोर्टार पुरे देजबाशी को मैं सुवेचार सुभ कामोनाई और सब को पुरे देजबाशी को मैं नामन करता हूं पार शुक्री और साथ-साथ माम्धा बैनेची एक महीना भी है और चैस्ट वा किनल पता हुए संदो और नाट वह तक भी बूदिच पर अक सुब्सक्रा पर बात में पता चलेगा जोड़ो पता चलेगा अगर सियम के साथ जिसके हाथ में सत्ता की कमान अगर उनके साथ ऐसे हो सकता है तो फिर बाकी जन प्रतिनिधी किस हिसाब से चुना प्रचार प्रसाल करेंगे ठीक है आपके पास आउंगी सर को कि वक्त यहां पर सबको देना है अनिला जी क्यों बीजेपी को लग रहा है ये नाटक है? देखिए जिस तरह की तस्वीर सामने आ रही है, हाथ में चोट लगी है, पैर में चोट लगी है, सीने में दर्द हो रहा है, सास लेने में तकलीफ हो रही है, 48 गंटे का उब्जवेशन है, बीजेपी इसे क्यों करने का प्रयास किया गया है, एक एकसिडेंट को इंसिडेंट बनाने का प्रयास किया गया है, ये गलत है, देखिए ममता बेनेर जी जो है, जिस उजा के साथ पूरी अपनी लड़ाई लड़ रही है, राजनीतिक लड़ाई लड़ रही है, ठीक है, वो हमारे अपोजिशन पर हमारे टकर सीधे सीधे TMC से है, कहीं ना कहीं मम्ता बेनर जी को शायद ये लग रहा है, बहुत जादा mental pressure भी है, कि बेचिनाओं में क्या होने वाला है, 2019 से हमने जिस प्रकार से फज़ा हां की बिदलती हुई देखी है, तो वहां तो रंग दिखने लग जया ना, कि इस ब सीने में दर्ग का symptom क्या है, कि आपको anxiety हो रहे हैं, लेकिन सीधे तोर पर नाटक करार देना, पहले से ही करार दे देना, कि ये नाटक है, या फिर हमला नहीं हुआ है, ये तमाम चीज़े तो देखे जाच का विशह है, और जाच इस पूरे मामले को लेकर होनी चाहिए, कि हादसा है या हमला है, ठीक है, आपके पास आओंगी, माम आपके पास में आओंगी, बादल देरना जी आपके पास भी, नहीं कोई किसी पर यहां पर आरोप नहीं लगा रहा है, माम कोई किसी पर आरोप नहीं लगा रहा है, धिरेंदर हमारे साथ बने हुए, धिरेंदर च जादा जो उस मौके पर मौजूद थे या उस बाजार में जहां सबसे कॉर्णर पर दुकान है चुको एक मोड है उस मोड पर बहुत सारी दुकाने है वह में बाजार है वहां के तमाम लोगों ने रात में जब हम लोग आट बजे करीब बहां पहुंचे थे उन्होंने उसी वक्त बताया कि ये एक दर्वाजे के खुले होने के वक्त एक दर्वाजा जो पीलर्स वहां दो बड़े वो लगे हैं आयरन के बड़े पीलर्स लगे हुए हैं जनरली रोड के उस तरफ नहीं होते इतने अंदर की तरफ वो इसलिए लगे हुए हैं क्योंकि वहां पानी के अभिवादन कर रही थी उसी में वो दर्वाजा बंद होता है क्योंकि उस पूरे वीडियो में आप देखेंगे जो वीडियो हम लोगों ने उसी वक्त का दिया था कि वो उस समय करा रही है और उसको शैद सुरक्षा कर्मी को कुछ कह भी रही है उसमें हम लोग यह नहीं कह स कोई साइन वहां नहीं दिखते हैं और अगर उस वक्त हमला हुआ तो भीड में कोई आदमी या पूरी तरह साफ हो सके कि यह हमला यहां पर है हला कि यह आपको बता दे कि मौके पर इस वक्त एस पी और डियम जो है मौजूद है मौइना किया जा रहा है पूरे मामले की हमला हुआ है